जब भी घर के इंटीरियर की बात आती है, तीन ऑप्शन हमारी वॉल के लिए आ जाते हैं। सबसे पहला है पेंट, फिर है पीवीसी या wallpaper. इन तीनों में से बेस्ट कौन सा है आपकी दीवार के लिए, टोटल खर्चा कितना आ जाता है, लाइफ कितनी है, जो भी क्वेश्चन आपके दिमाग में आज की वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। तो पेंट से शुरू करते हैं। जो हमारी दीवारें हैं, सबसे पुराना और बेस्ट तरीका जो है आपकी दीवारों के लिए वो पेंट है। काफ़ी सालों से चल रहा है, काफ़ी कलर्स के ऑप्शन आपको दीवारों के लिए मिल जाते हैं। पेस्टल से डार्क कलर तक आप अपनी दीवारों को करवा सकते हैं और एक प्रीमियम लुक आपकी दीवारों को पेंट देगा। अगर पेंट करवाने की खर्चे की हम बात करें तो 25 से 30 रुपए पर स्क्वायर फीट का खर्चा इस समय आ जाता है नॉर्मल पेंट करवाते हैं हम, जिसमें लेबर भी आ गई और मटेरियल भी आ गया। अच्छी क्वालिटी का भी और उससे थोड़ा कम क्वालिटी का इस रेट में हो जाता है आपका। और साथ ही साथ इसकी लाइफ जो रहती है पाँच से सात साल रहेगी। ये इंटीरियर की मैं बात कर रहा हूँ, अगर इंटीरियर में पेंट करवाते हो। लेकिन इसकी कुछ वॉल प्रिपरेशन करनी पड़ती है। अगर आपको पेंट करवाना है तो वॉल आपकी दो कोट पुट्टी प्राइमर फिर पेंट करोगे तो बहुत अच्छा लुक देता है और उसकी लाइफ फिर ऐसी रहती है। लेकिन साइड इफेक्ट क्या है, एक तो गंदगी पड़ती है जब आप घर में पेंट करवाते हो, एक तो स्मेल रहेगी और टाइम लगेगा, गंदगी पड़ेगी, ये इसके साइड इफेक्ट हैं। और साथ ही साथ अगर दीवार पे सीलन आ गई, कहीं लीकेज होगी, तो आपकी दीवार से पेंट निकलेगा और वो बहुत ख़राब दिखता है, क्योंकि अगर आपने रॉयल करवाया है या कुछ उससे अच्छा पेंट करवाया तो वो ख़राब दिखेगा। ये चीज़ है, पेंट अगर करवाते हो तो ये दिक्कतें और ये खर्चा आपको आ जाता है। अगला ऑप्शन है आपके पास wallpaper. तो wallpaper के लिए भी आपको वॉल आपकी प्लेन चाहिए, उसके लिए भी एक कोट पुट्टी प्राइमर होगा तो बहुत अच्छा बात है, और उसके ऊपर आप wallpaper लगा सकते हो। और अगर हम wallpaper लगाने की खर्चे की बात करें तो आपको मार्केट में बीस रुपये पर स्क्वायर फीट से शुरू हो जाएगा और वो तीस रुपये, चालीस, पिस्तालीस, अच्छा wallpaper बीस रुपये से आपको शुरू हो जाएगा पर square feet, labour plus material का। और इसमें होता क्या है, आपकी दीवार में सीलन और पपड़ी कुछ नहीं चाहिए, क्योंकि इसकी जो ऐसे बिना सीलन कुछ नहीं है, दीवार अच्छी है आपकी। लाइफ होती है आठ से दस साल, पेंट से थोड़ी अच्छी लाइफ है इसकी, बस सीलन और पपड़ी नहीं आनी चाहिए। जो जॉइंट रहता है मोस्टली जो होता है हमारा wallpaper वहाँ से निकलता है। और विनाइल कोटिंग वाला wallpaper लेना है तो वो बीस से पच्चीस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आपको मिल जाएगा। वॉशेबल रहता है, अगर कोई दाग कुछ लग जाता है तो ईजिली गीले कपड़े से वो निकल जाता है, तो उसको लगा सकते हो। और अगर हम बात करें लगाने की, तो आपको तीन से चार घंटे में एक दीवार आपकी अच्छे से लेबर लगा के चली जाएगी। इसमें भी कलर ऑप्शन आपको काफ़ी ज़्यादा मिलते हैं, जैसे आपको पेंट में मिलता है वैसे ही wallpaper में आपको कलर ऑप्शन भी मिलेंगे, पैटर्न्स भी मिलेंगे और थ्री डी भी आ जाता है। टेक्सचर बहुत ज़्यादा आ गए हैं आजकल wallpaper में, तो एक ऑप्शन वो रख सकते हो। और अगला जो ऑप्शन है वो है हमारा पीवीसी। तो पीवीसी एक ऐसा ऑप्शन है ना, इसको पानी से वो ख़राब होगा, ना आपका लीकेज से कोई दिक्कत आ रही है, ना पपड़ी से, और वॉल की प्रिपरेशन भी इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। अगर आपकी दीवार पे प्लास्टर हुआ है तो आप डायरेक्ट PVC panels लगा सकते हो। तो PVC panels में वेराइटी बहुत ज़्यादा है। अगर हम बात करें कलर ऑप्शन लिमिटेड रहेंगे, इतने ये नहीं बोल सकते कि बहुत ज़्यादा है। पेंट और wallpaper के मुकाबले आपको कलर ऑप्शन पैटर्न्स कम मिलेंगे इसमें, लेकिन इसमें वेराइटीज़ बहुत ज़्यादा है। पीवीसी फ्लूटेड पैनल्स भी रहते हैं और नॉर्मल जो Pvc panels आते हैं वो भी रहते हैं। और आजकल ऐसे Pvc panels भी आ गए हैं जिसमें आपको जॉइंट्स नहीं दिखते हैं। अगर हम पीवीसी पैनल अपनी दीवार पर लगवाने जाते हैं तो हमें 50 से 55 रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से खर्चा करना पड़ेगा, जिसमें आपका मटेरियल भी आ गया और लेबर भी आ गई। आप इसको करवाइए और इसमें कोई आपको दिक्कत नहीं मिलेगी। साइड इफेक्ट इसकी अगर हम बात करें, एक साइड इफेक्ट यह है पीवीसी है, और जब पीवीसी प्लास्टिक की चीज़ पूरे रूम में लगी रहेगी और गर्मियों में बहुत ज़्यादा हीट आपके कमरे में हो सकती है, उस हीट से कुछ ऐसी गैसेस निकल सकती हैं जो आपकी हेल्थ को ख़राब कर सकती हैं। ये ये भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा इफेक्ट करती है आपकी हेल्थ को, तो आप पीवीसी के साथ जा सकते हो। लाइफ की अगर हम बात करें तो पंद्रह साल तक इसको कुछ नहीं होता है। जैसे wallpaper या पेंट का ये दिक्कत था कि सीलन आई लीकेज आई तो निकलने के चांसेस थे, इसका कोई ऐसा इशू नहीं है। बस जब पीवीसी लगवानी है उसके जो स्क्रू रहेंगे, स्क्रू अच्छी क्वालिटी के होंगे तो ये इतनी जल्दी निकलेगा नहीं, ना कुछ होगा इसको। बस एक दिक्कत रहती है, जैसे आ, अच्छी क्वालिटी की नहीं है, कोई ज़ोर से कुछ शार्प टूल उस पर लगाएगा तो इसके ऊपर से जो लेयर है वो निकल सकती है, तो ये दिक्कत रहती है। अभी मैं बात करता हूं कि आपको अपने घर में क्या करवाना चाहिए। शुरू करते हैं पेंट से ही। देखो, अगर आप नया घर बना रहे हो तो पीवीसी के साथ मत जाइए। नए घर में आपको करना क्या है, एक वॉल कोई भी आप wallpaper के साथ जाइए जो आपकी मेन वॉल है, जहां आप हाईलाइट करने वाले हो, भले वो बेड के पीछे वाली है, भले वो सोफे के पीछे वाली है, जहां आपकी ऐसी दीवार है जहां सामने नजर पड़ने वाली है, तो वहां पे आपको wallpaper के साथ जाना है। तो wallpaper आप पच्चीस रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से लगवा लो, दस बाई दस की दीवार है अगर, तो आप पकड़ लीजिए आपको पच्चीस सौ से तीन हजार रुपया खर्चा आ जाएगा wallpaper लगाने का। एक दीवार आपने वो कर लिया, बाकी जो आपकी तीन दीवारें बची, रूम की मैं बात कर रहा हूं, वहां पे पेंट के साथ आप जा सकते हो। नए घर में मैं ये सुजेस्ट करूंगा आप पेंट और wallpaper के साथ करिए। पीवीसी जो पैनल्स हैं वो वहां पे यूज करिए जहां पे सीलन है, पपड़ी बन रही है और आप चाहते हो कि कुछ नया टेक्सचर दें, तो पीवीसी वहां यूज करिए। अगर पूरे रूम में पीवीसी पैनल आप लगवाना चाहते हो तो आपको करना क्या है, दो कलर चूज करने हैं। आमने सामने की दीवार, जैसे हम पेंट में करते हैं, आमने सामने की दीवार थोड़ी लाइट रखनी है, दो दीवारें अलग कलर की पेस्टल शेड उसके साथ ऐड करनी है, तो वो भी बहुत प्यारा दिखता है। अगर कॉम्बिने-, कॉम्बिनेशन करना हो आपको पेंट और पीवीसी पैनल का, वो बहुत वियर्ड सा लगेगा। इससे बेटर आप क्या कर सकते हो, wallpaper और पीवीसी पैनल के साथ भी जा सकते हो। आप जब भी wallpaper लगवाने जाओ, एक चीज का ध्यान रखना, एक तो उसकी क्वालिटी देख लेना। wallpaper vinyl उसके जैसे मैंने कहा उस पर एक लेयर होनी चाहिए विनाइल की, वो जल्दी खराब नहीं होता है। दूसरा जो इसका एडिजिव यूज होगा उस पर बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है, अच्छी क्वालिटी का, ब्रांडेड क्वालिटी का इसका पीछे का जो एडिजिव होगा वो लेना है, तभी इसकी लाइफ आठ से दस साल होगी, नहीं तो निकलने के चांसेस हो जाते हैं। और ये मतलब एक रोल में आता है, इक्कीस इंच बाय तैंतीस फीट का ये रोल रहता है, मतलब पचास स्क्वायर फीट आपका एरिया कवर कर देगा। तो उस हिसाब से आपको चूज करना है। बाकी पीवीसी पैनल्स जब लगवाने हैं तो एक तो चीज है इसमें क्वालिटीज आती हैं, आपको सेम डिजाइन में तीन क्वालिटीज दिख जाएंगी। तो जो मिडल क्वालिटी रहेगी, जैसे अगर मैं बात करूं पचास से पचपन रुपए पर स्क्वायर फीट मैंने बोला, तो एक क्वालिटी की आपको इसमें तीस से चालीस रुपए पर स्क्वायर फीट भी मिलेगा, एक पचास से पचपन और साठ से पैंसठ। तो आपको पचास से पचपन लगानी है। उससे होता क्या है, जो इसकी जो ऊपर लेयर चढ़ाई होती है पीवीसी के ऊपर, तो वो अच्छी क्वालिटी की होती है, थिकनेस भी अच्छी होती है, वेट के हिसाब से इसकी मतलब क्वालिटी होती है। तो वेट अच्छे वेट वाली आपको लेनी है। और इसका जो प्लैंक आता है दस इंच बाय दस का, नौ का, ऐसे आपको प्लैंक देखने को मिल जाएगा। इसमें काफ़ी कंपनीज भी हैं, कंपनीज के साथ भी जा सकते हो। बात करें हमारा Paint, पीवीसी और wallpaper के अलावा आपके पास वॉल पैनल में क्या है, एक पीयू स्टोन आता है जो नकली स्टोन की क्लैडिंग होती है, वैसे वो लगा लो पीयू स्टोन बोला जाता है, वो एक ऑप्शन हो जाता है। दूसरा Uv marble sheet आपके पास है, लोवर्स आपके पास हैं, और साथ ही साथ स्टुको Paint आपके पास है, लाइम प्लास्टर आपके पास है। तो ऐसे काफी ऑप्शंस हैं। अगर आप Paint, पीवीसी और वॉल पैनल के साथ नहीं जाना चाहते तो ये ऑप्शन आपके पास हैं। इस पे वीडियोस आएंगी फ्यूचर में और इस पे वीडियोस बना भी चुका हूं। इंटीरियर प्लेलिस्ट है हमारी एक अलग से, वहां पे जाके वीडियोस देखना, आपको हर एक वॉल पैनल का रेट और थोड़ा आइडिया मिल जाएगा कि कहां बेवकूफ बन सकते हो, क्वालिटी क्या रहती है, वो जरूर देखो। प्लेलिस्ट अलग से मैंने बना के रखी है। बाकी अगर किसी को डिजाइन करवाना है, हाउस प्लान बनाना है, कोई कंस्ट्रक्शन रिलेटेड क्वेरीज हैं, तो आपके मैं डिस्क्रिप्शन में अपना व्हाट्सएप नंबर डाल देता हूं, सिर्फ व्हाट्सएप होगा, उस पर व्हाट्सएप कर सकते हो, आपको डिटेल मिल जाएगी।